नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कोरोना को लेकर cm Hemant ने की हाई लेवल मीटिंग, कहा अलर्ट रहे। Jharkhand में कोविड 19 के बीएफ सात वेरिएंट की आशंका के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को हाई लेवल मीटिंग की। मीटिंग में मुख्यमंत्री ने कोरोना वायरस से बचाव, रोकथाम तथा नियंत्रण के लिए चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा की गई तैयारियों की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने विभाग और अधिकारियों को अलर्ट मोड में रहने के लिए कहा है। मुख्यमंत्री ने कोविड 19 के नए वेरिएंट से निपटने के लिए अस्पताल, ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड, दवाइयों और मेडिकल ऑक्सीजन की उपलब्धता के पुख्ता इंतजाम करने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि कई देशों में एक सप्ताह से कोविड 19 के नए मामले में तेजी आई है। Jharkhand में भी संक्रमण बढ़ सकता है, इसलिए अलर्ट मोड में रहे, जरूरी इंतजाम पहले से कर ले। मुख्यमंत्री ने कहा है कि तैयारी ऐसी करे कि आपात स्थिति में अफरा तफरी का माहौल न बने। बैठक में अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को बताया है कि राज्य में अब तक कुल कोविड 19 संक्रमितों की संख्या चार लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ है। इनमें से चार लाख सैंतीस हज़ार दो सौ छत्तीस मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। Jharkhand में मौसम के बदलाव की प्रक्रिया समाप्त होते ही ठंड बढ़ने के आसार हैं। 26 दिसंबर के बाद राज्य के विभिन्न हिस्सों के तापमान में कमी से शीतलहर चलेगी। इससे सुबह और रात में कनकनी बढ़ेगी। बता दें, देश के उत्तरी भाग में चल रही शीतलहर का प्रभाव Jharkhand पर भी पड़ सकता है। उत्तर की सर्द हवा का रुख राज्य के निवासियों को कांप कपा सकता है। यहाँ न्यूनतम तापमान में छः डिग्री तक गिरावट आ सकती है, जबकि अधिकतम तापमान तीन से चार डिग्री नीचे आ सकता है। मौसम विभाग के अनुसार देश के उत्तरी भाग में शीतलहर का दौर चल रहा है, जबकि बंगाल की खाड़ी में बना तूफान अब दक्षिण पश्चिम दिशा में श्रीलंका तट की ओर है। इससे Jharkhand के आंशिक बादल अगले 24 घंटे तक छंटने की उम्मीद है। Hemant सरकार के तीन साल उन्नीस सौ बत्तीस खतियान विधेयक विधानसभा से कराया पारित। Jharkhand के cm Hemant सोरेन ने वादे के अनुसार उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को लेकर मजबूत इरादा दिखाया है। लंबे समय से खतियान आधारित स्थानीयता की मांग की जा रही थी। मुख्यमंत्री ने इस पर गंभीरता दिखाते हुए विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया और ग्यारह नवंबर 2022 को उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान विधेयक पारित करा दिया। बता दें, ग्यारह नवंबर 2022 Jharkhand के लिए खास दिन रहा। इस दिन विधानसभा के विशेष सत्र में खतियान आधारित स्थानीय नीति को नियोजन से जोड़ दिया गया। वहीं Jharkhand में उन्नीस सौ बत्तीस या इसके पूर्व की खतियानी पहचान वाले झारखंडियों को ही राज्य में तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी मिल पाएगी। ग्यारह नवंबर 2022 को विधानसभा के विशेष सत्र में हेमंत सोरेन सरकार ने Jharkhand के स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा तय करने वाला बिल पारित किया है। Jharkhand में उनतीस दिसंबर को 50 मॉडल स्कूलों की सौगात देंगे cm Hemant. Jharkhand Mukti Morcha Congress राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन की सरकार उनतीस दिसंबर 2022 को तीन साल पूरा कर रही है। तीन साल का कार्यकाल पूरा होने के अवसर पर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन प्रदेश की जनता को 50 मॉडल स्कूल का तोहफा देने जा रहे हैं। बता दें, हेमंत सोरेन ने 15 नवंबर 2022 को Jharkhand स्थापना दिवस पर 48 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का ऑनलाइन उद्घाटन किया था।
स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के तहत आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में सीएम ने इन स्कूलों का ऑनलाइन उद्घाटन किया था। 48 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस की प्राकलित राशि 160 करोड़ रुपए रही। सरकार ने उसी दिन छह Jharkhand आवासीय बालिका विद्यालय का भी उद्घाटन किया, जिसकी लागत 27 करोड़ रुपए बताई गई। वहीं 23 करोड़ रुपए की लागत वाले सात मॉडल स्कूल का भी उद्घाटन हुआ था। बदल रहे अपराध के तरीकों से निपटना नई तकनीकी से लैस जवानों की पहली चुनौती। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को पूर्वी सिंहभूम के कांस्टेबल ट्रेनिंग सेंटर में इंडियन रिजर्व बटालियन के पासिंग परेड और शपथ ग्रहण समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, जिसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अमर जवान स्मृति पर पुष्पांजलि अर्पित की। इसके बाद पासिंग परेड के जवानों को शपथ दिलाई गई। पासिंग परेड समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि यह ट्रेनिंग सेंटर एक अलग दुनिया, एक अलग शहर की तरह लगने वाला ट्रेनिंग सेंटर है। यहाँ पहली बार आठ कंपनी के जवान ट्रेनिंग प्राप्त कर कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए राज्य और देश की सेवा में जाने को तैयार हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आज कई तरह के क्राइम देश और हमारे राज्य में हो रहे हैं। अपराधी नई तकनीक और संसाधनों को अपराध करने का नया हथियार बना दिया है। उन्हें मुंहतोड़ जवाब देने के लिए सरकार के द्वारा जवानों को ट्रेनिंग दी जाती है। हमारे जवान अपराधियों को मुंहतोड़ जवाब देंगे। dumka में छात्रा के साथ छेड़खानी और जबरदस्ती की कोशिश। Jharkhand में महिलाओं के साथ आए दिन जिस तरह से अपराध की घटनाएं सामने आ रही है वह चिंता का विषय है। dumka में भी एक छात्रा के साथ दुर्व्यवहार की एक घटना सामने आई है। एसपी कॉलेज परिसर में सोमवार को एक आदिवासी युवती के साथ अब्दुल गफ्फार नामक एक व्यक्ति ने छेड़खानी करने की कोशिश की। आरोपी अब्दुल को छात्रों ने पकड़ लिया और उसकी जमकर पिटाई कर दी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी को हिरासत में लिया है। पीड़ित छात्रा ने पुलिस को दिए बयान में युवक पर जबरन छेड़खानी करने का आरोप लगाया है और एससी एसटी का मामला दर्ज कराने का अनुरोध किया है। कोर्ट फीस संशोधन विधेयक से अधिवक्ताओं में नाराजगी। Jharkhand सरकार के द्वारा कोर्ट फीस में की गई वृद्धि को भले ही संशोधित किया गया हो, मगर राज्य सरकार के अधिवक्ता इससे संतुष्ट नहीं हैं। दिसंबर 2021 में कैबिनेट से पास होने के बाद राज्य सरकार ने विभिन्न न्यायालयों में लगने वाले कोर्ट फी में अप्रत्याशित वृद्धि की थी, जिसके खिलाफ हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की गई थी। इतना ही नहीं, इनके खिलाफ राज्य के अधिवक्ताओं ने आंदोलन की धमकी दी थी। राज्य सरकार ने भारी विरोध को देखते हुए कोर्ट फीस में की गई वृद्धि में आंशिक संशोधन करते हुए एक बार फिर हाल ही में शीतकालीन सत्र के दौरान कोर्ट फीस विधेयक पास किया है। इधर राज्य के अधिवक्ता कोर्ट फीस संशोधन विधेयक से संतुष्ट नहीं हैं। उनका मानना है कि सरकार ने स्टेट बार काउंसिल के सलाह के बिना जबरन कोर्ट फीस की वृद्धि कर दी। संशोधन बिल में भी कोई खास राहत जनता को नहीं दी गई, जिससे आम जनता को न्याय की गुहार लगाना बेहद ही मुश्किल हो जाएगा।
Ranchi में कोलवारी मजदूर यूनियन का प्रदर्शन, चक्का जाम की चेतावनी। Jharkhand कोलवारी मजदूर यूनियन ने सोमवार को सीसीएल मुख्यालय के सामने धरना प्रदर्शन किया। उन्होंने ग्यारहवें वेतन समझौता लागू करने, कोल इंडिया और अन्य सरकारी कोल खदानों के निजीकरण के प्रयासों को रोकने की मांग की। साथ ही विस्थापितों के हित के लिए सीसीएल प्रबंधन से कई मांगें की। इस धरना प्रदर्शन में बड़ी संख्या में कोल मजदूरों ने भाग लिया और लंबित उनतीस सूत्री मांगों को पूरा करने की मांग कोल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष से की। बता दें, कोल मजदूरों के ग्यारहवें राष्ट्रीय वेतन समझौते को लागू करने में सीसीएल प्रबंधन के अड़ियल रवैया से हो रही देरी को दूर करना, अयोग्य कोल मजदूरों के आश्रितों को पहले की भांति नियोजन करना, समय पर पदोन्नति, अवैध कब्जा, क्वार्टर को खाली करने, बंद खदान को फिर से शुरू करने संबंधी, वहीं कोल खदानों की वजह से विस्थापित हुए परिवार के सदस्यों को नियोजित करने की मांग की गई है। केंद्रीय धुमकुड़िया भवन में राष्ट्रीय सेमिनार आज। जनगणना प्रपत्र में आदिवासी धर्म कॉलम को पुनर्स्थापित करने की मांग को लेकर 28 दिसंबर को करमटोली चौक मोराबादी स्थित केंद्रीय धुमकुड़िया भवन में एक राष्ट्रीय सेमिनार आयोजित किया जाएगा। राष्ट्रीय सेमिनार की तैयारी को लेकर एक बैठक समिति के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष देव कुमार धान के नेतृत्व में केंद्रीय धुमकुड़िया भवन में की गई। बता दें, इस बैठक में कहा गया है कि आदिवासियों के वर्षों पुरानी अलग धर्म कॉलम की मांग को लेकर पूरे देश के आदिवासी विगत कई वर्षों से देश के विभिन्न राज्यों में आंदोलन कर रहे हैं। राज्यपाल दूसरे दिन सपरिवार खूंटी। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस लगातार दूसरे दिन सपरिवार खूंटी के हंसी वादियों का नजारा लेने पहुंचे। सोमवार को राज्यपाल डाहू पंचायत में स्थित उलुंग जलप्रपात पहुंचे, लेकिन रास्ता नहीं होने के कारण उलुंग जलप्रपात पहुंचने से एक किलोमीटर पहले ही राज्यपाल की कार पार्क करनी पड़ी। राज्यपाल और उनके परिजन एक किलोमीटर पैदल चलकर उलुंग जलप्रपात पहुंचे। बता दें, कोयल नदी का निर्मल पानी देख राज्यपाल और उनके परिजनों ने झरना में स्नान किया और नदी में तैराकी करने में खूब मस्ती की। मुख्यमंत्री के सुरक्षा प्रभारी को भेजा जाएगा दूसरा समन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सुरक्षा प्रभारी को ईडी दूसरा समन भेजेगी। 24 अगस्त को पावर ब्रोकर प्रेम प्रकाश के आवास पर छापेमारी के बाद सिपाही श्यामलाल होरो व मुकेश कुमार के ए के सैंतालीस हथियार व साठ गोलियां बरामद की गई थी। ईडी ने इसी मामले में 18 अक्टूबर को सीएम सुरक्षा प्रभारी को नोटिस भेजा था, लेकिन तब सुरक्षा प्रभारी यह कहते हुए उपस्थित नहीं हुए थे कि बरामद ए के सैंतालीस हथियार उनके विभाग से जुड़ा नहीं है। Jharkhand में परिवारों की आय छह वर्षों में कितनी बढ़ी पता लगाएगा नाबार्ड। Jharkhand के ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की आय बीते छह वर्षों में कितनी बढ़ी है, इसका पता लगाने के लिए नाबार्ड सर्वे कर रहा है। देश के सभी राज्यों में नाबार्ड की ओर से कराए जा रहे इस सर्वे में Jharkhand भी शामिल है। नाबार्ड के अनुसार वित्तीय वर्ष 2016-17 में सर्वे कराया गया था, जिसके आधार पर अब नाबार्ड अखिल भारतीय ग्रामीण वित्तीय समावेशन सर्वेक्षण 2.0 के तहत देश के सभी राज्यों के ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में सर्वे करा रहा है। नाबार्ड के मुताबिक इसके तहत दस हजार गांवों के एक लाख परिवारों से डेटा एकत्रित किया जाएगा।
इनमें टीयर थ्री से लेकर टीयर छः तक के शहर शामिल होंगे, यानी अधिकतम पचास हज़ार की आबादी वाले क्षेत्र। नाबार्ड की यह रिपोर्ट अगले साल जारी होगी। बाहरी भीतरी के नाम पर उन्माद फैला रहे मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी। राज्य की नियोजन नीति रद्द होने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बाहरी भीतरी के नाम पर उन्माद फैलाने का आरोप पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने लगाया है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि बाहरी भीतरी का राग आलाप कर उन्माद फैलाने से Jharkhand के युवा बेरोजगार छात्र नौजवान अब मुख्यमंत्री के झांसे में नहीं आएंगे। उन्होंने कहा है कि दो दिन बाद वर्तमान शासन का तीन साल पूरा हो रहा है। मुख्यमंत्री ने खुद स्वीकार किया है कि अब तक तीन सौ सत्तावन युवाओं को ही नौकरी दी है। किसने रोका आपको नौकरी देने से? बाबूलाल ने मुख्यमंत्री को कहा है कि Jharkhand के स्थानीय लोगों को नियत संगत नौकरी देने के लिए कानून बनाइए। कानूनी पचड़े में फंसाकर युवाओं को भटकाने वाली नीयत बदलिए, वरना युवाओं की आह लगेगी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में ज्ञान सेतु का नहीं हो रहा इस्तेमाल। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में ज्ञान सेतु और एफ एल एन की वर्कबुक का इस्तेमाल स्कूलों में नहीं हो पा रहा है। इसे स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने गंभीरता से लिया है और नाराजगी भी जताई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिलों को इसे सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में पहली से तीसरी के छात्र छात्राओं को एफ एल एन की कार्यपुस्तिका दी जाती है, जबकि चौथी से आठवीं के बच्चों को ज्ञान सेतु का वर्कबुक किया जाता है। बता दें, शिक्षा विभाग की ओर से गठित टीमों के स्कूलों के निरीक्षण में यह सामने आया है कि स्कूलों में वर्कबुक तो उपलब्ध है, लेकिन छात्र छात्राओं के बीच बांटकर इसका उपयोग नहीं किया जा रहा है। रामगढ़ विधायक ममता देवी की विधायकी खत्म। Jharkhand कांग्रेस की एक और विधायक की विधायकी चली गई है। मांडर के बंधु तिर्की की सदस्यता जाने के बाद अब रामगढ़ की विधायक ममता देवी की भी विधानसभा की सदस्यता चली गई। Jharkhand विधानसभा ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। विधानसभा सचिवालय की ओर से 23 दिसंबर 2022 को ही अधिसूचना जारी कर दी गई। Jharkhand विधानसभा की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि हजारीबाग जिला जज की ओर से एसटी के संख्या तीन सौ सैंतालीस बाई दो हज़ार इक्कीस में पारित आदेश में Jharkhand विधानसभा की सदस्यता ममता देवी को दोषी पाया। इसकी वजह से जनप्रतिनिधित्व नियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तथा संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे एक के अंग के प्रावधानों के तहत ममता देवी दोष सिद्धि की तारीख तेरह दिसंबर 2022 के प्रभाव से Jharkhand विधानसभा के सदस्य के लिए अयोग्य है। मुख्यमंत्री ने कहा, आपात स्थिति में अफरा तफरी का माहौल न हो। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि तैयारी ऐसी करें कि आपात स्थिति में अफरा तफरी का माहौल न बने। बैठक में अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को बताया है कि राज्य में अब तक कुल कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की संख्या चार लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ है।
इनमें से चार लाख सैंतीस हज़ार दो सौ छत्तीस मरीज स्वस्थ भी हो चुके हैं। रिकवरी रेट अंठानवे फीसदी तथा राष्ट्रीय रिकवरी रेट अंठानवे फीसदी है। राज्य में पाँच हज़ार तीन सौ इकतीस व्यक्ति की मृत्यु कोविड नाइन्टीन से हुई है। आज की तारीख में प्रदेश में कोविड नाइन्टीन संक्रमित मरीजों की संख्या मात्र एक है। वहीं स्वास्थ्य विभाग द्वारा पत्रांक संख्या दो सौ छः दिनांक इक्कीस बारह बाईस तथा पत्रांक संख्या दो सौ आठ चौबीस बारह दो हज़ार बाईस के माध्यम से समस्त मेडिकल कॉलेज एवं निजी संस्थानों से समन्वय स्थापित कर कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट के जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए सभी पॉजिटिव आरटीपीसीआर सैंपल को रिम्स Ranchi भेजने का निर्देश दिया गया। गिरिडीह में कैंप कर रहे नक्सलियों को पकड़ने के लिए सर्च ऑपरेशन। गिरिडीह जिला में नक्सलियों के खिलाफ चलाए गए अभियान में पुलिस और सीआरपीएफ को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पीराटांड के नावासार में सोमवार को नक्सलियों के दस्ते की सूचना पर चलाए गए अभियान में नक्सलियों सहित नक्सलियों के द्वारा इस्तेमाल की जा रही कई सामग्रियों को भी जब्त किया गया। इसके साथ ही नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान भी तेज कर दिया गया। हालाँकि पुलिस के आने की सूचना पहले से ही मिल जाने के कारण नक्सली मौके पर अपना सारा सामान छोड़कर भाग निकले। बताया गया है कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि पीराटांड के नावासार में नक्सलियों का दस्ता ठहरा हुआ है। कोडरमा के सरकारी कार्यालयों, अस्पतालों में मास्क नहीं पहनने पर कार्रवाई। देश दुनिया में एक बार फिर से कोरोना वायरस के संक्रमण की दस्तक बीच Jharkhand में भी कड़ाई शुरू हो गई है। कोडरमा जिला स्तर पर भी इससे निपटने और बचाव को लेकर तैयारी के साथ एहतियाती कदम उठाए जाने लगे हैं। सोमवार को जिला के उपायुक्त आदित्य रंजन की अध्यक्षता में कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जिला स्तरीय पदाधिकारियों व प्रखंड के पदाधिकारियों के साथ समाहरणालय सभागार में बैठक हुई। बैठक में कोडरमा डीसी ने स्पष्ट निर्देश दिया है कि सभी सरकारी कार्यालयों में कर्मियों के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया जाए। साथ ही उन्होंने कहा है कि हॉस्पिटल के डॉक्टर और मरीज भी अनिवार्य रूप से मास्क लगाए, क्योंकि इस जगह से कोरोना के वायरस के फैलने की संभावना ज़्यादा रहती है। निरीक्षण के क्रम में बिना मास्क पाए जाने वाले कर्मियों पर कार्रवाई होगी। मुख्यमंत्री के निर्देश पर पारसनाथ विवाद पर अधिकारियों की जैन प्रतिनिधिमंडल संग बैठक। राज्य सरकार पारसनाथ के समेत शिखर को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने के विवाद का हल निकालने में जुट गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में जैन समाज के प्रतिनिधिमंडल के साथ अधिकारियों की बैठक हुई, जिसमें इसका हल निकालने का प्रयास किया गया। इसमें दोनों ओर से अपना अपना पक्ष रखा गया। अब इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अंतिम निर्णय लेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे और पर्यटन सचिव मनोज कुमार की उपस्थिति में हुई बैठक में जैन समाज के प्रतिनिधिमंडल ने समेत शिखर पर्वत को पर्यटन स्थल से बाहर कर तीर्थ स्थल के रूप में ही अधिसूचित किए जाने की मांग की है।
Ranchi में इंडियन इकोनॉमिक एसोसिएशन का 105वां कॉन्फ्रेंस। Jharkhand की राजधानी Ranchi में मंगलवार से इंडियन इकोनॉमिक एसोसिएशन का 105वां कॉन्फ्रेंस शुरू होने जा रहा है। यह कॉन्फ्रेंस तीन दिन तक चलेगा। इसका आयोजन Ranchi विश्वविद्यालय और श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के संयुक्त पहल पर हो रहा है। मंगलवार को राज्यपाल रमेश बैस सुबह ग्यारह बजे श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के ऑडिटोरियम में कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन करेंगे। इस मौके पर पद्मश्री अशोक भगत भी मौजूद रहेंगे। Jharkhand में कोविशील्ड और कार्बेवैक्स खत्म, दूसरी डोज के लिए लगा रहे चक्कर। Jharkhand में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए Jharkhand सरकार लोगों से टीकाकरण कराने के लिए बड़े बड़े विज्ञापनों का सहारा ले रही है। वहीं दूसरी ओर राज्य में कोविशील्ड और कार्बोवैक्स वैक्सीन की उपलब्धता शून्य है। जिन लोगों ने अभी तक कोविशील्ड या फिर 12 से 17 वर्ष के किशोरों को लगने वाला कार्बोवैक्स का पहला डोज ले लिया है, उन्हें दूसरा डोज भी इसी का लगाना है, लेकिन राज्य में ये दोनों वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। इन दोनों वैक्सीन का दूसरा या बूस्टर डोज लेने के लिए कोरोना टीकाकरण केंद्र पहुँच रहे लोगों को बिना वैक्सीन लिए निराश होकर बैरक लौटना पड़ रहा है। Jharkhand के सरकारी शिक्षक आईसीटी पुरस्कार के लिए 31 तक करें आवेदन। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को आईसीटी पुरस्कार मिलेगा। इसके लिए 31 दिसंबर तक शिक्षक आवेदन कर सकेंगे। यह पुरस्कार उन शिक्षकों और प्रशिक्षकों को दिया जाएगा जिन्होंने स्कूली पाठ्यक्रम और विषय शिक्षण में प्रौद्योगिकी के अनुसार सीखने की कला को प्रभावी बनाने और बढ़ाने का काम किया है। बता दें, राज्य सरकार की ओर से संचालित प्राथमिक, मध्य, हाई और प्लस टू स्कूलों के शिक्षक इसमें भाग ले सकेंगे। इसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार दिया जाएगा। अल्पसंख्यक कल्याण के लिए जिला स्तरीय समितियों का गठन। अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए पंद्रह सूत्री कार्यक्रम के अंतर्गत भारत सरकार ने जिला स्तरीय समितियों का गठन किया है। इन समितियों में संबंधित जिले के डीसी को अध्यक्ष, सांसद, विधायक और कल्याण पदाधिकारी को सदस्य मनोनीत किया गया है। इस समिति में पंचायती राज समिति और जिला परिषद के प्रतिनिधियों को डीसी के द्वारा मनोनीत किया जाएगा। यह समिति अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए कार्य करेगी। बता दें, Ranchi जिला के लिए राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, लोकसभा सांसद संजय सेठ, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, सुदर्शन भगत, विधायक विकास कुमार को मनोनीत किया गया है। राष्ट्रीय जूनियर कलात्मक जिम्नास्टिक चैंपियनशिप के लिए Jharkhand टीम रवाना। केरल के जिमी जॉर्ज स्टेडियम में 29 दिसंबर से 2 जनवरी तक होने वाले राष्ट्रीय जूनियर कलात्मक जिम्नास्टिक प्रतियोगिता के लिए Jharkhand की टीम सोमवार को केरल रवाना हो गई। Jharkhand जिम्नास्टिक संघ के द्वारा सभी जिम्नास्टिक खिलाड़ियों को टी शर्ट प्रदान किया गया। Jharkhand राज्य जिम्नास्टिक टीम के खिलाड़ियों के अच्छे प्रदर्शन के लिए Jharkhand जिम्नास्टिक संघ के अध्यक्ष आर के आनंद, सचिव निशिकांत पाठक, राजीव रंजन, कोषाध्यक्ष गोविंद झा शुभकामनाएँ देकर विदा किया।
Ranchi में 26 पर्यटन स्थलों समेत अड़सठ जगहों पर तैनात रहेंगे मजिस्ट्रेट। Ranchi जिला प्रशासन ने नए साल के जश्न के दौरान सुरक्षा की तैयारी कर ली है। पर्यटन स्थलों पर किसी प्रकार की दुर्घटना न हो एवं विधि व्यवस्था के साथ शांति बनी रहे, इसके लिए डीसी राहुल सिन्हा और एसएसपी किशोर कौशल ने निर्देश जारी किया है। इकतीस दिसंबर से पाँच जनवरी तक जिले के 26 पर्यटन स्थलों समेत अड़सठ जगहों पर मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई। इसी दौरान शराब पीकर वाहन चलाने पर पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। सभी संबंधित पदाधिकारियों को प्रतिनियुक्त स्थल पर ससमय पहुंचकर सघन गश्ती का आदेश दिया गया है, ताकि किसी प्रकार की कोई अप्रिय घटना न होने पाए और विधि व्यवस्था एवं शांति व्यवस्था बनी रहे।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए।
धन्यवाद।
साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.